स्वागत है आप सभी का आपके Vaishnavi Classes चैनल में। मैं Sikandar Yadav आप लोगों के सामने आज एक नया टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है The Psalm of life. The Psalm of life ये कंपोज किया गया है एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो के द्वारा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का topic The Psalm of life. चलिए देखते हैं The Psalm of life का अर्थ होता क्या है। हिंदी में The Psalm of life का अर्थ होता है जीवन का भजन, और इंग्लिश में The Psalm of life means a song of life. The Psalm of life का अर्थ होता है जीवन एक गीत के रूप में है। वेयर the poet glorifies, जहाँ पर पोएट गुणगान करता है, लाइफ एंड इट्स पॉसिबिलिटीज, जीवन और जीवन की संभावनाओं का गुणगान करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं introduction of the poem. Introduction. The Psalm of life is a beautiful poem. The Psalm of life एक सुंदर कविता है। It is composed by H W Longfellow. यह एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो के द्वारा लिखी गई है। In which he describes the purpose of life and how one should handle the sorrow and struggle along the way, जिसमें वह जीवन के उद्देश्य का वर्णन करते हैं और जीवन में होने वाले दुख और संघर्ष का किस प्रकार निर्वाह करना चाहिए उसके विषय में वर्णन करते हैं। Here the poet advises to every young man who loves his country. यहाँ कवि ने अपने देश से प्रेम करने वाले युवक को सलाह दी है। He should ready for his country to sacrifice his life, कि उसे तैयार रहना चाहिए अपने जीवन का बलिदान करने के लिए अपने देश के प्रति। He should fight in the battle, उसे लड़ना चाहिए in the battle of field, युद्ध के क्षेत्र में, लाइक अ हीरो, एक नायक के रूप में। He says that work is worship, वह कहते हैं कि कार्य ही पूजा है। So we should work honestly and sincerely in life without thinking of its results, अर्थात हमें जीवन में इसके परिणामों की कल्पना किए बिना ईमानदारी से दिल खोल कर कार्य करना चाहिए। कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं explanation of the poem.
पोएम की लाइन इस प्रकार है। Life is real, life is earnest, and the grave is not its goal. Dust thou art, to dust returnest, is not spoken of the soul. सबसे पहले इसकी हम वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। रियल मीन्स होता है जेन्युइन या वास्तविक, अर्नेस्ट मीन्स होता है सीरियस या गंभीर, ग्रेव मीन्स होता है प्लेस ऑफ ब्यूरियल या इसको हम कब्र कहते हैं, गोल मीन्स होता है एम या उद्देश्य, डस्ट दाउ आर्ट मीन्स होता है life is made of dust, जीवन मिट्टी से बना है। अगला है टू डस्ट रिटर्नेस्ट, इसका अर्थ होता है it will again turn into dust after death, मृत्यु के बाद यह पुनः मिट्टी में मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। Life is real, life is real means होता है जीवन वास्तविक है। Life is earnest, earnest, earnest means होता है गंभीर, जीवन जो है गंभीर है। And the grave is not its goal, और जीवन का उद्देश्य कब्र नहीं होता। डस्ट डाउ आर्ट, जीवन जो है मिट्टी से बना है। टू डस्ट रिटर्नेस्ट, और मृत्यु के बाद यह पुनः मिट्टी में ही मिल जाएगा। Is not spoken of the soul, आत्मा के विषय में यह बात सत्य नहीं है, अर्थात आत्मा जो है वह अजर और अमर है। तो इसको हम कह सकते हैं कि जीवन वास्तविक है, जीवन गंभीर है, जीवन का उद्देश्य मात्र कब्र में जाना नहीं है। मनुष्य का शरीर मिट्टी से बना है और मरने पर मिट्टी में ही मिल जाएगा। आत्मा के लिए यह बात सत्य नहीं है, अर्थात आत्मा अजर और अमर है। वीडियो देखकर कमेंट ज़रूर करें। चलिए अगला देख लेते हैं। Not enjoyment and not sorrow is our destined end our way, but to act that is tomorrow finds us further than today. सबसे पहले हम वर्ड मीनिंग देख लेते हैं इसमें। इंजॉयमेंट मीन्स होता है प्लेजर या आनंद, सारो मीन्स होता है ग्रीफ या कष्ट, डेस्टिन्ड मीन्स होता है डिसाइडेड इन एडवांस या भाग में लिखा हुआ, और फर्दर मीन्स होता है अहेड, उन्नति के मार्ग पर। चलिए इसे देखते हैं। Not enjoyment and not sorrow is our destined end our way, अर्थात कह सकते हैं कि not enjoyment and not sorrow, जीवन में आनंद नहीं है, एंड not सारो, जीवन में कोई दुख नहीं है। Is our destined, यह तो हमारा भाग्य है, इंड आर वे, जीवन की समाप्ति का या जीवन में आगे बढ़ने के रास्ते का। But to act that is tomorrow, हमें कार्य करना चाहिए आने वाले कल के लिए। Finds us further than today, क्योंकि आज का जो कार्य किया जाना हमारे आने वाले भविष्य को जो है वह आगे की तरफ उन्नति के मार्ग पर ले जाता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि आनंद और दुख भोगना ही हमारे जीवन का अंतिम उद्देश्य या मार्ग नहीं है। हमें कभी भी भाग्यवादी नहीं होना चाहिए। हमारे जीवन का उद्देश्य कार्य करना होना चाहिए जिससे दिन प्रतिदिन हमारी उन्नति हो सके और हमारा आने वाला जो कल है वह और अधिक अच्छा बन सके। अर्थात इससे देश जो है समृद्धिशाली होगा। वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट है, in the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb driven cattle, be a hero in the strife. चलिए देखते हैं वर्ड मीनिंग इसमें। ब्रॉड मीन्स होता है लार्ज या विस्तृत, विवॉक मीन्स होता है टेम्परेरी या अस्थायी पड़ाव, डम मीन्स होता है अनेबल टू स्पीक अर्थात गूंगा, कैटल मीन्स होता है एनिमल्स ऑफ डिफरेंट टाइप जिसमें हम भेड़, बकरियां या विभिन्न प्रकार के जानवर कह सकते हैं। अगला है हीरो। हीरो मीन्स कह सकते हैं ब्रेव, नायक या वीर, और स्ट्राइफ मीन्स होता है स्ट्रगल या संघर्ष। चलिए इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। In the world's broad field of battle, अर्थात यहाँ पर बताया गया है कि यह संसार एक विस्तृत युद्ध क्षेत्र के समान है। In the bivouac of life, जिसमें हमारा जीवन एक अस्थायी पड़ाव है। बी नॉट लाइक डम, कि यहाँ हमें संपूर्ण संघर्ष करना है क्योंकि यहाँ पर जो है जीवन संघर्षों से भरा हुआ है। बी नॉट लाइक डम, हमें गूंगा नहीं रहना है। ड्रिवन कैटल, और जानवर की तरह भागना नहीं है। Be a hero in the strife, हमें एक नायक बनना है। इन द स्ट्राइफ, इस संघर्ष में, अर्थात हमें जो है एक हीरो की तरह इस युद्ध क्षेत्र में हमें लड़ना है। तो हम कह सकते हैं कि यह संसार एक विस्तृत युद्ध क्षेत्र के समान है जिसमें हमारा जीवन एक अस्थायी पड़ाव है। यहाँ हमारा संपूर्ण जीवन संघर्षों से भरा हुआ है। अतः हमें गूंगा या भेड़ बकरियों का जीवन नहीं जीना चाहिए, अर्थात एक वीर सिपाही की भांति हमें साहस से इसका सामना करना चाहिए।
चलिए अगला देख लेते हैं। Let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labour and to wait. Word meaning देखते हैं। वर्ड मीनिंग्स में जो है फेट मीन्स होता है डेस्टिनी अर्थात भाग्य, परसुइंग मीन्स होता है गोइंग आफ्टर अर्थात अनुसरण करना, स्टिल मीन्स होता है इवन नाउ अर्थात अब भी या शांत। Let us then be up and doing, यहाँ पर कवि कहते हैं कि लेट अस बी अप, चलो उठते हैं, एंड डूइंग अपने कार्य पर लग जाते हैं, with a heart for any fate पूरे हृदय के साथ, फॉर एनी फेट अपने भाग्य को बनाने के लिए, still achieving still pursuing learn to labour and to wait. वो कहते हैं कि स्टिल अचीविंग, हमें जो है हमेशा उपलब्धियों को हासिल करने का प्रयास करना चाहिए। स्टिल परसुइंग, हमेशा हमें जो है कठिन कार्य करने का अनुसरण करना चाहिए। लर्न टू लेबर, हमें सीखने की ज़रूरत है कठिन कार्य को करने की। एंड टू वेट, और हमें इंतज़ार करना भी सीखना चाहिए। अर्थात हम कह सकते हैं यहाँ पर कवि कहता है कि मनुष्य को क्रियाशील होकर बिना परिणाम की इच्छा किए साहस से अपने कार्य में लग जाना चाहिए। हमें लगातार अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए संलग्न रहना चाहिए। बिना किसी चिंता के हमें परिश्रम करते रहना चाहिए, तभी हम अपने भाग्य को बना सकते हैं। क्योंकि व्यक्ति का भाग्य जो होता है वो उसके कर्म के कारण जो है बनता है। तो हमें अपने कर्मों के अनुसार हम अपने भाग्य को बना सकते हैं। Poem The Psalm of life की जो है राइम स्कीम है ए बी ए बी। तो चलिए देख लेते हैं राइमिंग वर्ड्स कौन-कौन से हैं। पहले वाले में है आपका life is real, life is earnest and the grave is not its goal, dust thou art to dust returnest is not spoken of the soul. तो यहाँ देखिए अर्नेस्ट जो है रिटर्नेस्ट से मैच कर रहा है और गोल जो है सोल से कर रहा है। तो कह सकते हैं कि earnest rhymes with returnest and goal rhymes with soul. Next stanza में है not enjoyment and not sorrow is our destined end or way, but to act that is tomorrow finds us further than today. तो यहाँ पर देखिए सारो और टुमारो, वे और टुडे। तो कह सकते हैं sorrow rhymes with tomorrow and way rhymes with today. अर्थात सारो का जो राइम है वह टुमारो के साथ है और वे का जो राइम है वह टुडे के साथ है। नेक्स्ट अगले में देखते हैं In the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb driven cattle, be a hero in the strife. तो यहाँ देखिए बैटल राइम्स विथ कैटल और अगला है लाइफ राइम्स विथ स्ट्राइफ, अर्थात जो तुक बन रहा है बैटल का कैटल के साथ और लाइफ का स्ट्राइफ के साथ। तो कह सकते हैं कि battle rhymes with cattle and the life rhymes with strife. Last stanza में देख लेते हैं। Let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving still pursuing, learn to labour and to wait. तो यहाँ जो है doing rhymes with pursuing, fate rhymes with wait. यहाँ पर डूइंग का जो तुक है परसुइंग से मिल रहा है और फेट का जो है वेट से मिल रहा है, इसलिए कह सकते हैं rhyming words doing rhymes with pursuing, fate rhymes with wait. My dear students, I hope आपको ये सब पूरा समझ में आ गया होगा। बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे मैं अगला वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे। Okay, thank you and good bye.